इस चैप्टर के अंदर क्या होगा बच्चे आपके पास कोई टू इक्वेशन होगी क्या होगी आपको क्या करने उन इक्वेशन में सब्सीचिट करकर आप क्या करोगे उसे पहले लिनियर बनाओगे रहें ट्रिन करें एपने तीन मैफ़ोड मैफिल्केशन जो आपको अच्छा लगता हो अप उसके अंदर मैफड लगा होगा मैं आपको एक sum के साथ साथ बताऊंगी कि equation reducible क्या होगा suppose आपके पास यह मैंने first sum लिया exercise 3.6 का first का first part first के first part में दिखो जो variable part है वो denominator में दिये गए जो variable part आपके because denominator में दिये गए it means यह linear तो है यह नहीं पड़ आपको क्या करने है इसको linear में convert करने है कैसे करोगे equation reduce करके एक्वेशन को क्या करने है आपने reduce करने है reduce का ऐसे करेंगे by substitute तो कैसे substitute करोगे आप जैसे आपका 1 by 2 x है इसे आप write कर सकते हो 1 by 2 into 1 by x ऐसा write कर सकते है यह ना same next के अंदर आप write कर सकते हो 1 by 3 into 1 by y that is equal to 2 ऐसे ही second के अंदरम write कर सकते हैं 1 by 3 into 1 by x प्लस इसे आप write कर सकते हो 1 by 2 into 1 by y that is equal to 13 by 6 अब आप क्या करोगे इन variable को substitute करके किसी another variable में change करोगे कैसे करोगे आप let कर लोगे now let 1 by x equal to p and 1 by y equal to q 1 by x equal to p and 1 by y equal to q आप इन equations के अंदर p और q output करोगे तो यह आपका क्या बनेगा 1 by 2 p plus 1 by 3 q that is equal to 2 second आपकी क्या बनेगी 1 by 3 p plus 1 by 2 q that is equal to 13 by 6 और हम अमेशन क्या करते है कि जब आपके बस fraction में होती है equations हम LCM लेकर उसे पहले simplify कर देंगे तो इसको 2 by 1 करके पहले आप क्या करो इसका LCM ले लो हो जाएगा 2 क्या हूँ now equal to 6 by 6 6 2 जा 12 यह आपकी एक्वेशन जब आपके दोनों का LCM लेकर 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 दोनों का तो LCM क्या आएगा मेरे पास 6 now 6 को 3 से डिवाइड करोगे 2 आएगा 2P बन जाएगा यह हमारा similarly जो next है वो हमारा बनेगा 3P और उसके बार मारे पास क्या बन जाएगा 13 6 हमारा रिभू हो जाएगा तो यह बनेगा 2P प्लस यहापका क्यों आएगा यहाँ पर 3Q is equal to 13 और मैं इसे name देरी equation number 4 अब आपके पास जो यह equations है वो ऐसी equations है जिसे हमने substitution method किया यह cross multiplication किया elimination किया वहाँ पर हमारे पास ऐसी equation बनते थे अब it's your choice किपों क्वों सा method लगाना चाहते हो and मैं हमेशा क्या करता हूँ elimination लगाती हूँ तो मैं elimination ही लगाँगी तो elimination क्या था हमारे पास कि या तो आप P के coefficient equal कर लो यहा फिर आप या ओउगरे CiU के coefficient equal तो मैं क्या करने जा रही हूँ P के coefficient equal कर जोए हूँ 3 मैं क्या कर रहुँ इक्वेशन 3 को multiply कर रहे हूं 2 के साथ और equation 4 को multiply कर रही हूं मैं 3 के साथ तो multiply करोगे तो सबके साथ करने है आपको 2,3 जा 6 6P बन जाएगा 2,2 जा 4 4 क्यों हो जाएगा और 2 को 12 से multiply करोगे तो क्या बनेगा ये 24 आप इसे कोई भी equation गंदे मागे दे सकते हो, suppose मैंने दे दिया number 5, same, आप 3 टूजा, 6P, 3 थ्रीजा, 9Q, 13 थ्रीजा, 39, और जी हमारी equation क्या हो जाएगी, 6, दोनों ही positive हैं यह आपके, now subtract कर दोगे, subtract equation 6 from 5th, sign change हो जाएगे यह आपके, okay, now यह आपका cancel हो जाएगा, यहाँ आपके पास बचा है, minus 5Q, और इदर आपके पास आजाएगा, 5, 5, minus 15 हो जाएगा यह आपका, minus से minus, cancel हो जाएगा, now Q equal to कितना आगया, आपके पास 15 by 5, cancel करोगी यह आपके पास कितना आगया, 3, अब Q की value को आप कहाँ put कर सकते हो, जो इसमें से किसी में भी, है ना, बट आप इसमें से नहीं put कर सकते, विकर्ज आपके पास यह जो first or second equation है, वो उसमें क्या है, variable x, y है, now मैंने put किया, put Q equal to 3, in equation third, मैं third के अंदर put करने जा रही हो, तो third के अंदर, third के अंदरा जवाब put करोगे, तो हमारे पास equation है, 3P plus 2Q is equal to 12, now Q की value क्या put करने है, 3, 3P plus 2 multiply 3, that is equal to 12, now 3P plus 6 is equal to 12, 3P is equal to 12 minus 6, that is equal to 6, and P is equal to 6 by 3, cut करेंगे क्या आजाएगा, 2, तो P की value 2Y हमारे पास Q की value 3, but equations के अंदर जो variable है, वो आपके क्या है, x और y, तो हमें जो answer चाहिए, जो value चाहिए, वो हमें x और y की चाहिए, तब क्या करोगे, last में जो आपने यहापने यहापने सथिची चूट किया था, वहाँ पे y equal to Q, put कर दो इसके अंदर, 1 by x equal to P, P आपके पास क्या है, 2 है, 2 पुट कर देंगे, cross multiply करेंगे, आपके पास आजाएगा, 2x equal to 1, then x equal to 1 by 2, similarly, क्यों की value put करो, 1 by y equal to 3, 3 को आप write कर सकते हो, 3 by 1, cross multiply करोगे, यह आपके पास हो जाएगा, 3y equal to 1, then y equal to क्या हो जाएगा, 1 by 3, these are the exact value of x and y and these are the answer also, okay, this is the method of equations reducible, ठीक है, आपको क्या करना है, first of all, जो आपके variable है, क्योंकि यह by में दिया हो है, तो आप इसको reduce करके, किसमें convert करोगे, another variable में, जो आपके another variable से जो दो equations आएगी, उनमें आप method लगाओगे, it's your choice, कोई भी method लगा सकते हो, method लगा कर आप क्या करोगे, पी और क्योंकि value find out करोगे, जो पी और क्योंकि value आएगी, उसको वापिस आपने, जो आपने शुरू में let किया था, उसके अंदर put करोगे, then आपके पास x or y की value आजाएगी, ओके बटा, फिर मिलते हैं, नेक्स वीडियो के साथ, तब तक के लि खास तो आप भास बहा कर दोateg कर दोने, जसके दूँए उसके वाँएगी, जसके दो कि जएगी यören, जसके वाँएएग USB, जह आपके वाँएगे